Hello friends, welcome to the channel. आज मैं जिस मूवी को एक्सप्लेन करने वाली हूँ उस मूवी का नाम है सन ऑफ बैटमैन और इस मूवी की कहानी को जानने के लिए मेरे साथ अंत तक बने रहिए। मूवी की शुरुआत में हमें लीग ऑफ असासिन्स की बिल्डिंग दिखाई जाती है, जहाँ पर रसल गुल अपनी टीम को ट्रेनिंग दे रहा था। उसके साथ एक छोटा लड़का खड़ा होता है जिसका नाम डेमियन है और डेमियन रसल गुल की बेटी तालिया और बैटमैन का लड़का होता है। और रसल गुल चाहता था कि उसके बाद डेमियन ही लीग ऑफ असासिन का लीडर बने और उसी वजह से वो उसे समझा रहा था कि तुम्हें भी इन्हें ऐसी ही ट्रेनिंग देनी होगी। और डेमियन ये सभी कुछ बहुत ध्यान से सुन रहा था कि तभी वहाँ पर कोई और असैसिन्स अटैक कर देते हैं और तभी हमें पता चलता है कि इन असैसिन का लीडर डेथ स्ट्रोक है, जो उन सारे असैसिन्स को रसल गुल की जगह पर होकर उन्हें लीड करना चाहता था। और जैसे ही उसे पता चला कि रसल गुल उसके बाद ये सारी ड्यूटी डेमियन को देगा तो उसने रसल गुल पर अटैक कर दिया। और अब इन दोनों टीम में बहुत ही मैसिव लड़ाई स्टार्ट हो जाती है और इस पूरे फाइट के दौरान रसाल गुल बहुत बुरी तरीके से जलकर मर जाता है और वो लजारस तक भी नहीं पहुंच पाता। लजारस बेसिकली एक ऐसा पूल होता है जिसमें ऐसी लिक्विड होती है जो कोई भी घाव को तुरंत ही ठीक कर देती थी। और इस फाइट में डेथ स्ट्रोक भी बहुत बुरी तरीके से हार रहा था और वो वहाँ से भागकर जाने ही वाला था, मगर उससे पहले कि वो ऐसा कुछ कर पाता डेमियन उस पर बहुत बुरी तरीके से हमला करता है, जिस वजह से डेथ स्ट्रोक वहाँ से भाग जाता है। और तभी तालिया को समझ आ जाता है कि डेमियन को बचाने के लिए उसे बैटमैन के पास जाना होगा ताकि बैटमैन उसे समझा सके कि ये उसकी लड़ाई करने की उम्र नहीं है। और वहीं दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है कि गॉथम सिटी में एक बहुत बड़ा मॉन्स्टर होता है जो कि अलग-अलग तरीके की चीजों को चुरा रहा था और तभी वहाँ पर बैटमैन पहुँच जाता है और उस मॉन्स्टर से लड़ने लगता है, मगर वो मॉन्स्टर काफी ज्यादा बड़ा होता है और खतरनाक भी। और इससे पहले कि वो बैटमैन को मार देता वहाँ पर तालिया आ जाती है और वो बैटमैन को बचा लेती है और वो बैटमैन को कोई स्टोरी बताती है और डेमियन को उसके पास छोड़कर वहाँ से चली जाती है। और वही दूसरी तरफ हमें डॉक्टर कर को दिखाया जाता है जो कि रसल गुल के लिए काम किया करता था और वो एक ऐसा लिक्विड बना रहा था जो सारे असासिन टीम को बहुत स्ट्रांग बना दे ताकि वो असासिन्स हर किसी से फाइट कर सके। और इतने ही देर में वहाँ पर डेथ स्ट्रोक की आर्मी पहुँच जाते हैं और डेथ स्ट्रोक की आर्मी डॉक्टर कर की पूरी फैमिली को अपने साथ ले जाते हैं और वो डॉक्टर कर्क से कहता है कि मुझे एक ऐसा लिक्विड बना के दो जो मेरी टीम को आधा इंसान और आधा बैट बना दे और वो लिक्विड लेने के बाद ही मैं तुम्हारी फैमिली को छोड़ूंगा, वरना ये सारे के सारे मारे जाएंगे। और वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि बैटमैन अपने ऑफिस जाता है, मगर डेमियन वहाँ पर ऑलरेडी पहुंच चुका था और डेमियन उसके ऑफिस के सिक्योरिटी को बहुत आसानी से ब्रीच करके ऑफिस के अंदर चला गया था। और वहीं पर डेमियन बैटमैन को इन्फॉर्म करता है कि इसी सिटी में डेथ स्ट्रोक का एक दोस्त रहा करता है और उसके दोस्त को ये जरूर मालूम होगा कि डेथ स्ट्रोक आखिर में क्या चाहता है और वो इस समय कहाँ पर होगा।
और हमें उसके दोस्त को पकड़कर ये सारे इन्फॉर्मेशन उससे ले लेनी चाहिए। मगर बैटमैन डेमियन से कहता है कि तुम फिलहाल अब घर चले जाओ और हम ऐसे ही किसी को मार नहीं सकते। और वहीं पर ताली अपने फादर की मौत का रिवेंज लेने के लिए सीक्रेट हाई टाउन में पहुंच जाती है, मगर उनका लक नहीं होता और वे सभी लोग पकड़े जाते हैं। और वहीं पर बैटमैन गौतम सिटी के उस मॉन्स्टर के पास पहुंच जाता है और उसे क्वेश्चन करता है कि आखिर में तुम चुरा क्या रहे थे। और वो कहता है कि मैं कुछ मेडिसिन चुरा रहा था डॉक्टर कर्क के लिए और उसके बदले में वो मुझे ट्रीट करेगा क्योंकि उसकी स्किन में काफी पेन हो रहा है। और तभी बैटमैन देखता है कि उसकी स्किन पील होती जा रही है और इसीलिए बैटमैन उससे कहता है कि तुम मुझे डॉक्टर कर्क के घर का पता बता दो। और बैटमैन कहता है कि उसके बदले मैं तुम्हारी मदद करूंगा। और अब उस मॉन्स्टर के पास कोई ऑप्शन नहीं बचता और वो उसे उसका एड्रेस दे देता है। और जब बैटमैन उस एड्रेस पे पहुंचता है तो देखता है कि वहाँ पर तो कोई भी नहीं है और उसे वहाँ पर एक आधा बैट और आधा गोरिल्ला जैसा एक क्रिएचर दिखाई देता है जिसे बैटमैन बहुत आसानी से हरा देता है। और डेथ स्ट्रोक ये नहीं चाहता था कि डॉक्टर कर्क के घर से कोई भी ऐसा एविडेंस मिले जिससे पता चल सके कि वो डॉक्टर कर्क के फैमिली मेंबर्स को ले गया है और इसीलिए वो वहाँ पर एक ड्रोन भेजता है ताकि उसके घर को ब्लास्ट कर दिया जाए। और बैटमैन बड़ी मुश्किल से अपनी जान बचाकर वहाँ से भागता है। और वहीं दूसरी तरफ डेमियन डेथ स्ट्रोक के फ्रेंड के घर पर अब अकेला ही पहुंच जाता है। और डेमियन काफी अच्छा ट्रेंड होता है क्योंकि उसे रसल गुल ने पर्सनल ट्रेनिंग दी थी। और डेमियन उसे डेथ स्ट्रोक के बारे में पूछता है मगर उसका दोस्त उसे कुछ भी नहीं बताता और गुस्से में आके डेमियन उसे मारने ही वाला था, मगर एंड टाइम पर नाइट विंग वहाँ पर पहुंच जाता है और डेमियन को उसे मारने से रोक लेता है। और उसके बाद बैटमैन डेमियन को काफी ज्यादा चिल्लाता है और कहता है कि मैंने तुम्हें मना किया था ना कि वहाँ पर जाने के लिए। और इन सब में बैटमैन ये तो समझ गया था कि डेमियन चुप रहने वालों में से नहीं है। और इन सभी का सोल्यूशन अब बैटमैन के पास एक ही होता है और वो रॉबिन के कपड़े को डेमियन को दे देता है। और बैटमैन कहता है कि अगर इसे कुछ करना है तो मैं उसका साथ उसमें अब दे दूंगा। और उसके बाद ये सभी लोग कमिश्नर गॉर्डन के पास जाते हैं जिसके पास एक ऐसी लोकेशन थी जहाँ पर शायद से डेथ स्ट्रोक हो सकता है। और फिर वो सभी लोग वहाँ पर पहुंच जाते हैं और वहाँ पर पहुंचते ही उन्हें अजीब से क्रिएचर मिलते हैं जो कि आधे बैट और आधे ह्यूमंस होते हैं। और ये दोनों उन अजीब से क्रिएचर्स का मुकाबला करते हैं। और यहाँ पर उन्हें डॉक्टर कर्क भी मिलता है जो उन्हें बताता है कि मैं यहाँ पर डेथ स्ट्रोक के लिए काम कर रहा हूँ। और वो कहता है कि मुझे ऐसा सोल्यूशन बनाने के लिए डेथ स्ट्रोक ने ही कहा है ताकि उसकी सारी आर्मी हाफ ह्यूमन और हाफ बैट में कन्वर्ट हो जाए। और इसीलिए अब डॉक्टर कर्क के साथ नाइट विंग वहीं पर रुक जाता है और इस सोल्यूशन का एंटीडोट बनाने लगता है। और उसके बाद डॉक्टर कर्क बैटमैन को ये रिक्वेस्ट करता है कि डेथ स्ट्रोक मेरी फैमिली को अपने साथ किडनैप करके ले गया था और अब उनकी जान खतरे में है। और वो उन्हें कहता है कि प्लीज उन्हें जाकर बचा लो। और उसके बाद बैटमैन और डेमियन उस जगह पर चले जाते हैं जो कि डॉक्टर कर्क ने बताई थी, जो कि होती है सीक्रेट हाई टाउन। और वहाँ पहुंचकर उन्हें डॉक्टर कर्क की फैमिली मिल जाती है और डॉक्टर कर्क की बेटी डेमियन को एक डिवाइस देती है और वो कहती है कि मुझे डेथ स्ट्रोक ने ये डिवाइस तुम्हें देने के लिए कहा था और उसने ये भी कहने के लिए कहा है कि ये बातें बैटमैन को मत बताना।
और जब डेमियन उस डिवाइस को ओपन करता है तो उसमें एक वीडियो होती है और उस वीडियो में डेथ स्ट्रोक डेमियन से कहता है कि तुम्हारी मॉम तालिया मेरे पास है और अगर अकेले तुम मेरे पास ना आए तो मैं तुम्हारी मॉम को मार दूंगा। और उसी के साथ वो डेमियन को एक लोकेशन भी दे देता है और वहीं दूसरी तरफ नाइट विंग को भी डेथ स्ट्रोक की लोकेशन पता चल जाती है और फिर नाइट विंग फौरन इस बात को बैटमैन से शेयर करता है और इससे पहले कि उस जगह पर बैटमैन पहुंचता, वहां पर डेमियन ऑलरेडी पहुंच जाता है अपनी मदर को बचाने के लिए। और डेथ स्ट्रोक तो किसी भी हाल में डेमियन को मारना चाहता था और यही रीजन था कि उसने रसाल गुल को भी मार दिया, क्योंकि वो सारे असैसिन्स का लीडर बनना चाहता था। और जब डेमियन उसके सामने आता है तो वो उसे शूट कर देता है और इससे पहले कि वो गोली डेमियन को लगती, तालिया उसके सामने आ जाती है और वो गोली तालिया को लग जाती है। और इतने ही देर में वहाँ पर बैटमैन भी पहुंच जाता है और डेथ स्ट्रोक के सारे ह्यूमन और बैट वाले क्रिएचर उस पर हमला कर देते हैं, मगर बैटमैन अपने साथ सोलर डिवाइसेस लेकर आया हुआ था और जैसे ही वो डिवाइस को ऑन करता है उसके अंदर से सोलार वेव्स निकलने लगती है और वो वेव्स सारे मैन बैट्स क्रिएचर को भगा देते हैं। और ये पूरा का पूरा सीक्रेट हाई टाउन पानी के ऊपर बना हुआ था और जिस वजह से जैसे ही ये मैन बैट क्रिएचर्स वहां से भागने की कोशिश करते हैं, वहां का सारा ग्लास टूटने लगता है और पानी सीक्रेट टाउन के अंदर आने लगता है। और डेथ स्ट्रोक ये सब कुछ देखकर वहां से भागने लगता है, मगर डेमियन उसे फॉलो करता है और उसके बाद बैटमैन तालिया के पास जाता है और बैटमैन उसे लजारस लिक्विड के अंदर डालता है और वो तुरंत ही रिकवर होने लगती है। और उतने ही देर में वहाँ पर नाइट विंग और डॉक्टर कर्क भी एंटीडोट के साथ पहुंच चुके थे और उसके बाद वो सारे एंटीडोट से मैन बैट को चेंज कर देते हैं और फिर सभी लोग ठीक हो जाते हैं। और वहीं दूसरी तरफ डेमियन और डेथ स्ट्रोक के बीच में बहुत बुरी लड़ाई हो रही थी और उस फाइट में डेमियन ही जीत रहा होता है। और जब वो डेथ स्ट्रोक को बहुत बुरी तरीके से हरा देता है, मगर वो उसे मारता नहीं और वो कहता है कि मैं बैटमैन का बेटा हूँ और मैं ऐसे ही किसी को नहीं मारता। और उसके बाद वहाँ पर हर जगह पर पानी भरने लगता है और इसीलिए डेमियन, बैटमैन और तालिया वहाँ से भाग जाते हैं और डेथ स्ट्रोक वहीं पर फंसा रह जाता है। और उसके बाद जब वो लोग वहाँ से चले जाते हैं तो अब डेमियन का दिल भी काफी बदल चुका था और इसीलिए वो डिसाइड करता है कि वो अब से बैटमैन के साथ ही रहेगा, क्योंकि उसे उसके साथ रहने में मजा आता है। और फिर तालिया अपने बेटे डेमियन को बैटमैन के पास छोड़कर वहाँ से चली जाती है और एंड में हम बैटमैन और डेमियन को एक साथ देखते हैं। और इसी के साथ इस मूवी की कहानी यहीं पर समाप्त हो जाती है। अगर आपको इस मूवी की कहानी पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद।